Hi kids, let's do our chapter the bees. ये पोएम जो है विलियम शेक्सपियर ने लिखी है। So work the honey bees, creatures that by a rule in nature teach the art of order to a peopled kingdom. They have a king and officers of sorts. तो ये कविता जो है इसमें विलियम शेक्सपियर हमें ये बता रहे हैं कि जो मधुमक्खियां हैं जिन्हें प्रकृति ने बनाया है, तो यही प्रकृति जो है मधुमक्खियों के रास्ते से जो है हमें सिखा रही है कि लोगों पे राज्य करने की जो कला है, तो वो हमें किससे सीखनी चाहिए? हनी बीज से। They have a king and officers of sorts. तो उनके पास एक राजा है और बहुत अलग-अलग तरह के जो है अफसर हैं। अफसर क्या कर रहे हैं? अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में जो लोग काम कर रहे हैं वो अफसर हैं। Where some like magistrates correct at home. और अगर घर में कभी कोई गड़बड़ हो जाए, कोई मधुमक्खी जो है जो छत्ते के अंदर काम सही से नहीं कर रही है, तो उसे ठीक करने के लिए कौन है? मैजिस्ट्रेट्स हैं। फिर कुछ जो है others like merchants venture trade abroad. तो कुछ मधुमक्खियां जो है वो व्यापारियों की तरह हैं, वो जो है छत्ते से बाहर निकलती हैं और अलग-अलग फूलों के पास जाती हैं ताकि वो वहां से मधु इकट्ठा करके ला सकें। Others like soldiers armed in their stings. और बाकी जो है वो सैनिकों की तरह हैं, वो जो है उनके पास डंक है उन सबके पास। तो अगर कोई गड़बड़ करेगा तो जैसे सैनिकों के पास गन होती है, ऐसे मधुमक्खियों के पास डंक है। Make boot upon the summer's velvet buds. वो जो है बाहर निकलती हैं समर सीजन में, जो समर सीजन में जो फूलों पे जो छोटी छोटी कलियां आती हैं, फूलों की जो कलियां हैं, उसे कवि कह रहा है कि वो वेलवेट की तरह होती हैं। तो उसमें से मधु इकट्ठा करने के लिए जो है ये सोल्जर्स वाली जो मधुमक्खियां हैं ये बाहर निकलती हैं। Which pillage they with merry march bring home to the tent royal of their emperor. और जब ये जो लूट है, जो ये जो मधु, जो ये जो मधु इन्होंने इकट्ठा करा है फूलों से, तो उसकी जो लूट जो है, जो वो पूरा माल जो है, वो जब उनके पास पूरा इकट्ठा हो जाता है तो फिर वो अपने घर की तरफ वापस आती हैं और बहुत खुशी-खुशी आती हैं। कहाँ पे आती हैं? अपने राजा के टेंट में। तो अपने राजा के पास जो है वो वापस आती हैं दिखाने के लिए कि हमने कितना माल इकट्ठा करके, हम कितना मधु इकट्ठा करके हम लाए हैं। Who busied in his majesty surveys. तो जो राजा है वो अपने राज्य के निरीक्षण में बिजी है। The singing masons building roofs of gold. जो मिस्त्री मधुमक्खियां हैं, मिस्त्री मधुमक्खियां कौन हुई? वो जो घर बनाती हैं। तो वो मधुमक्खियां जो है गाते हुए जो है मधुमक्खी का जो छत्ता है वो बना रही हैं। और वो जो छत्ता है उसकी जो छत है वो सोने की तरह है। सोने की तरह क्यों है? क्योंकि जो मधुमक्खी का जो शहद होता है वो सोने के रंग का होता है, तो इसलिए कवि उसकी तुलना जो है गोल्ड से कर रहा है। The civil citizens kneading up the honey. जो सामान्य नागरिक वाली मधुमक्खियां हैं वो शहद को मिक्स कर रही हैं। The poor mechanic porters crowding in the their heavy burdens at his narrow gate. और वो मधुमक्खियां जो एक जगह से सामान दूसरी जगह लेके जाती हैं, वो जो है छत्ते के छोटे-छोटे जो छेद होते हैं उसमें से जो है भारी भारी जो शहद का गट्ठर है वो एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रही हैं। The sad-eyed justice with his surly hum delivering over to executors pale the lazy yawning drone.
और जो न्याय करने वाली मधुमक्खियां हैं, जिनका काम है न्याय करना, वो जो है अपनी दुखी आँखों से जो है गुस्से में जो है भिनभिनाते हुए वो जो लेजी मधुमक्खियाँ हैं जो कुछ नहीं कर रही हैं, सिर्फ जो है उवासियाँ ले रही हैं, ऐसी जो मेल मधुमक्खियाँ हैं उन्हें जो है वो किसके हवाले कर रहे हैं, उन मधुमक्खियों के हवाले जिनका काम है उन्हें न्याय देना। तो वो क्या करेंगी, वो उन्हें मार देंगी। तो जो मधुमक्खियाँ लेजी हैं उन्हें मार दिया जाएगा एग्जीक्यूटर्स के हाथों। तो जस्टिस जो है वो उन्हें एग्जीक्यूटर्स के पास दे दे रहा है कि लो तुम इन्हें मार दो, इन्हें जस्टिस दो। तो ये कविता जो है इससे हमें ये पता चल रहा है, शेक्सपियर जो है वो हमें ये समझाना चाह रहे हैं कि जो मधुमक्खियाँ हैं उनसे हमें जो है ये ऑर्गेनाइजेशन सीखना चाहिए कि वो उन अपनी लाइफ जो है वो कितने स्ट्रक्चर में जी रही हैं, कि उन्होंने पूरा सब डिसाइड कर रखा है कि छत्ते में कौन सी मधुमक्खी का क्या काम होगा और हर मधुमक्खी जो है अपना काम अच्छे से कर रही है। तो इस, यही चीज जो है वो शेक्सपियर चाहते हैं कि हम इंसान जो है मधुमक्खियों से सीखें। Thank you for watching. If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thank you.